नमस्कार जैसे कि आप लोग जानते हैं दिल्ली एंसेटी चुनाओ के बाद एक राजनितिक नोटेंग की चुई हुई है दिल्ली लगबग दो बार मेर और डियूप्टी मेर के चुनाओ उन लोगों ने कैंसल कर दिये और ये भी एक शर्यंत्र है उन लोगों का मिला जुला इसी के बारे में मैं शांत्नु भाई से मेरे कुछ सवाल है वो मैं पूछूँँगा शांत्नु भाई मैंने यह सुना जब पहली बार चुनाओ हो रहे थे तो आपस में चुने हुए प्रति वीडियो ने एक दूसरे पर ब्लेड से भी हमला किया आप इसको कैसे देखते है जी देखे सुने मत तो मुझे भी आया है और यह बहुत ही गलत है इसका मतलब जो लोग चुने गए हैं वो उस काबिल लही है क्या वो भी गुंडे है पिल्खुल सदन में लोगों ने गुंडे वे थे हैं या अपने प्रतिनी भी मींस लोगों ने थोड़े से लालज के ल हाँ अब करीन मजे की बात मैंने सुनाया शांत्रों भाई MCD सोने की चिडिया है वे लोग सोने की चिडिया यानि की MCD से जो पैसा लाखों क्रोरों का बज़र होता है ना उस पे कबज़ा जमाना चाते हैं जनता के पैसे से खुद की आश देख रहे हैं वो जनता का भलानी जरते हैं ना पहले हुआ है डिली में आज की डेट में भी न सिरफ और सिरफ पोस्टर के लिए सफाई होती है हकीकत में आप जाके देखना आज की डेट में भी ना नालियों का पानी सडकों पे बहरा होता है पान-पान-पान-शासा साम लगी जाते हैं सडके नहीं बनती ह सब्सक्राइब देखा है और दूसरी चीज रिसेंटली देखिए तीन से चार महिने हो गए MCD करमचारियों को सेलरी नहीं दे रहे हैं तो आप कह रहे हो MCD सोने की चिडिया है सोने की चिडिया तो प्रतिधियों के लिए है जो चुने गए हैं क्योंकि वो पैसा निकालते तो हैं लेकिन अपने भाईवंदों में बागते हैं अपने भाईवंदों को काम देखकर बागते हैं पैसा वो है सोने की चिडिया उनके लिए तो मैं भलो आमनागरी क्या हूं करमशारी का? कोई भला नहीं? कोई भला नहीं, यैसे की गहू के साथ घुन पिसता है हम लोग घुन है उनके लिए गहू भी नहीं है समझने की जूरत है लोगों को प्रतिमी निझी चुनने से पहले सौ बार सोचने की जुरुत है हम लोग सिरफ एक छोटे से लाव के लिए एक ऐसे विक्तिको वोट दे देते हैं जो उस काबिल नहीं होता है आज डिल्ली वाले उसी का नतीजा भुगत रही है एक मेयर और डिप्टी मेयर नहीं चुद पा रही है सोचने की जुरुत है कभी सुप्रीम कोट जा रहे है सेम ड्रामा राज महीं हमने चंडी रड एमसी बेवी देखा बिल्कुर ये सिरफ और सिरफ व्यक्तिक लाव और पार्टी लाव के लिए का लिए हर कोई अपने आप को एक दूसरे से बड़ा शो करना चाहरा है उससे ज़्यादा कुछ नहीं है राजनितिक फाइले के अलावा व्यक्तियों को फाइदा होते मैंने नहीं देखा है पर कुछ तो इस पर व्यूवर्स के राही ले लेते हैं मैं व्यूवर्स से भी कहूंगा कि आप सोचिए के कैसे व्यक्ति को सदन में भेजना चाहिये प्सको वोर्ट देने चाहिए क्या वोर्ट देने से पहले हमें केंडिडीट के बारे में अच्छे से समाझने के जुर्त है या नहीए आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं वीडियो पे कमेंट करके बताईए और दिल्ली में हुए MCD चुनाओ का लाव किसको हो रहा है इसके बारे में जरूर बताईएगा धन्यवाद